हाई गाईज and welcome to my new vlog so कैसे हैं आप लोग I hope मस्त होंगे मैं भी मस्त हूं स्वस्त हूं और ब्यस्त हूं आप लोगों के लिए vlogs बनाने में so guys आज मैं जा रहा हूं एक काम है जो घर पे ही है वोई करना है वो काम है धान के खेत में पानी चलाना है मतलब pumping set से जो एक बोर होता है उसी से धान के खेत में पानी भरना है और यह सब जो बाई लोग है तो बोलो यह सब अभी जो है आज नहाने वाले हैं उसी मतलब जो पानी चलेगा तो उस पानी में नहाएंगे सब के सब ठीक है तो मोग चलते हैं खेत की तरफ और आप लोगा चल चलो । अब्देर हो कि आप देख सकते हैं यह बच्चे जो भई लोग है चोटकी शोटे चोटे बच्छे कि इतने खूश है आज और आज नहाएंगे ना पानी में पानी में तो इसालए की बात रहेगा सब के सब मैं चलो मसीन के पास में इंजन के पास में इंजन के पास मैं आ रहा हूं सो गाइज अभी मैं जो है पढ़े लेता हूं हैंडल जिससे की इंजन को स्टार्ट करते हैं और साथ में डीजल है यह रख रहा है यह है डीजल लो बाई पकड़ो इसको इसको डीजल और एक साथ में एक हैंडल भी लगता है क्योंकि वाई इंजन जो है इसी से स्टार्ट होगा सो गाइज हम लोग चलते हैं इंजन के पास में और अब इंजन को इस्टार्ट करते हैं ताकि धान के खेद में पानी भर जाए क्योंकि काफी दिन हो गया बारिस नहीं हुआ है और बारिस नहीं होने के वजा से सारे धान जो है सूख रहे हैं और उसी से दान में पानी भरेंगे और साथो साथ में यह भाई लोग हैं पानी में नहां नहां के चलते हैं हम लोग इंजन के पास मैं आ गया हूँ आप देख तकते हैं यह रहा इंजन और इधर है बोर इधर है बोर जहां से पानी निकलेगा और इंजन से फिर यहां से निकलेगा और तब उसके बाद अब ही मैं पहले डीजल डाल दूँ इसकी टैंक में उसके बाद तभी चलेगा आप देख सकते हैं आप इस यह जा रहा है डीजल टैंक के अंदर डीजल कहां चला गया भाई अब यह जा रहा है और अब इसमें लगाएंगे यह वारे लाल बादर सास्त्री तो अभी लगाएंगे हैंडल लगाओ लगाओ और अब यह जा रहा है हैंडल मारने और अभी इंजरे अब मेरी बारी है अब मैं जा रहा हूं हैंडल मारने देखो इस्टार्ट होता है कि नहीं होता यह सभी भाई लोग तैयार है नहाने के लिए लेकिन पता नहीं इजन इस्टार्ट होगा या नहीं होगा और लगता है इंजन मेरे से भी स्टार्ट नहीं होगा लेकिन एक बार मैं फिर से ट्राइब मारने जा रहा हूं और देखते हैं इस बार साइद इंजन स्टार्ट हो जाएगा और पानी निकलने लगेगा अब इस बार मैं तीसरी बार करने जा रहा हूं तो देखते हैं आपने तो आदा खियत हो जागता है नाट पारे तो गाइज फाइनली इंजन स्टार्ट हो गया और यह देख सकते हैं पानी निकल रहा है और अब यही पानी खेतों में जाएगा फिर जो है धान की सिचाई हो जाएगी गाइज तो आप ब्लोग पे बने रहिए और एंज्वाइक करते रहिए तो गाइज आप देख सकते हैं यह जो भाई लोग हैं छोटो छोटे बच्चे कितना मस्ती कर रहे हैं कितना एंज्वाइक कर रहे हैं पानी में काफी मज़ा भी आता है इसी बात नहीं है तो गाइज ब्लोग पे बने रहें और आप भी एंज्वाइक करते रहें अब मैं जा रहा हूँ खेतों की तरव क्योंकि वहाँ भी देखना पड़ेगा पानी किदर जा रहा तो यह रहा मेरा प्षावड़ा और फिर चलते हैं तो गाइज पानली मैं खेत में आ गया और यह देख सकते हैं यह जो भान का खेत है दान की रुपाई होई है यह समया और इसी पानी चलाया जा रहा है तो आप देखते रहें और enjoy करते रहें और मैं इसी दान में जो है पानी चला रहा हूँ और फिर पावड़ा लेकर भी चलना पड़ेगा क्योंकि अगर कहीं पानी दूसरे केत में जाए लगा तो वहाँ पे मैं मेड को बाधूंगा कैसे सो मुझे फावडा लेकर चलना पड़ेगा सो चलते हैं आगे देखते हैं लगता है भर गया भई सो गाइज मेरा खेत पानी से भर गया है लगभग डेढ़ दो घंटा इंजन चला तब जाके मेरा खेत भर गया है और अब चल रहा हूँ इंजन बंद करने क्योंकि जादा चलाओंगा तो दूसरे खेत भर जाएगा निकल जाएगा पानी सो चलता हूँ मैं और आप यह देख सकते हैं धान की कितनी अच्छी खेती है मस्त एकदम धान के फल लग रहे हैं और जो है कितनी हर्याली मस्त लग रहे हैं चारो तरफ हर्याली ही हर्याली है और हाला कि 3-4 दिन से बारिस नहीं हुआ 3-4 दिन के अलग वग एक हफ्ते से बारिस नहीं हो रहा है इस वज़ासे जो है हम लोग को पानी चलाना पड़ा वैसे समय बरसात का है बरसना चाहिए लेगिन भगवान भी कोताने कहा चला जाते है कोई बात नहीं अगर नहीं बरसेंगे तो हम लोग खुद इंजन चलाके पानी से भरेंगे और उसके बाद धान उगाएंगे अभी मैं चलता हूं इंजन की तरफ इंजन बंद करना है तो लेस्ट गो अभी लोग तो यह पतला पतला मेड लगा हुआ है तो मतलब जो है बहुत ही पतला है उसमें चलने में दिक्कत ही होती है तो यहां पर पानी दो भरा भाई अब भरा है बस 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 ठीक है तो गाइस चलते है इंजन की तरफ कि अगर कि अगर